जय हिंद मित्रों, आप सभी का चंद्रा क्लासेस में स्वागत है, जिसमें हम लोग एनटीए UGC_NET के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और हम लोगों का जो सब्जेक्ट है एजुकेशन है। हम लोग यहाँ पर जो भी क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं वह एजुकेशन शिक्षा शास्त्र विषय से संबंधित आपके जितने भी एग्जाम होते हैं उनमें भी इन प्रश्नों की उपयोगिता हंड्रेड परसेंट रहेगी, ठीक है ना, हंड्रेड परसेंट रहेगी इसमें उपयोगिता, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग जो आपका 21 अगस्त को जो संभावित एग्जाम है, अभी आपने खबर सुना होगा कि जो सीबीआई की रिपोर्ट है वो उसको जो है कंप्लीट होने में अभी उन्होंने बता तो दिया कि पेपर आ, जो है आउट नहीं हुआ, केवल भ्रामक था, इसलिए एनटीए वालों ने इसको कैंसिल कर दिया था। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट में केस जा चुका है, तो उसमें जो है याचिका, एक वकील ने याचिका करी है कि जो है इसको जो है दो पक्ष रखे गए हैं, या तो इसका एग्जाम उन्होंने कहा कि कैंसिल कर दिया जाए या दोबारा हो। दोबारा के लिए उन्होंने बोला है एनटीए वालों ने, लेकिन ये बोल रहे हैं कि पहली बार जो एग्जाम हुआ था उसी के आधार पे रिजल्ट को दे दिया जाए। तो ये भी एक न्यूज है जो कि अपडेट न्यूज है, आप लोग इस पर भी ध्यान देंगे, ठीक है देंगे, लेकिन अपनी तैयारियों को कोई रोकेगा नहीं, ठीक है ना, अपनी तैयारियों को कोई रोकेगा नहीं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग UGC_NET की जो क्लास है आपकी, जो दिसंबर में एग्जाम होने वाला है, कब? दिसंबर में, ठीक है, दिसंबर में जो आपका एग्जाम होगा, उसके दिसंबर 2024 में जो एग्जाम होगा उसके लिए ऑफलाइन बैच जो है आपका चंद्रा क्लासेस में 23 तारीख अर्थात कल की डेट में आपकी क्लासें स्टार्ट हो जाएंगी ऑफलाइन वाली, ठीक है ना, ऑफलाइन वाली क्लासें आपकी कल की डेट से स्टार्ट हो जाएंगी। तो जिन लोगों को एडमिशन लेना है, क्लास ज्वाइन करना है, आप लोग आकर क्लास ज्वाइन करिए। डेमो भी आपको, क्लास का डेमो भी आपको मिलेगा, जिसमें आप जो है देख सकेंगे कि आपको कितने बेहतर तरीके से कितनी चीजों को बताया गया है। इसमें सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एजुकेशन का जो सिलेबस है, एक फाउंडेशन, एक बेसिक तैयार करेंगे सबसे पहले कि आपको पिछले अगले छह महीने में कितनी यूनिट पढ़नी है और उन यूनिट्स में क्या-क्या पॉइंट्स हैं, क्योंकि जब हम लोग उसके सिलेबस को पूरा का पूरा जान लेंगे तो हम लोग को पढ़ने में थोड़ी आसानी रहेगी कि किस यूनिट में क्या-क्या टॉपिक है, क्या पॉइंट्स है, उसको हम लोग बड़े आराम से डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, तो जिन लोगों को एजुकेशन सब्जेक्ट से अपनी तैयारी करनी हो वो जो है चंद्रा क्लासेस जो कि आनंद भवन के सामने है, वहाँ पर आके ऑफिस में संपर्क करें और अपना एडमिशन करवा लें, ठीक है। चलिए अब हम लोग चलते हैं आज की क्लास में जो हम लोग क्वेश्चंस लेकर आए हैं, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं, उसको हम लोग यहाँ पर देखते हैं, ठीक है ना, उसको हम लोग देखते हैं। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है ना। ये पहला क्वेश्चन आप लोग पढ़िए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका, देख लीजिए। देखिए, ठीक है, आपके स्क्रीन पर इसको बड़ा कर लेते हैं, चलिए कोई नहीं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि पर्यावरण शिक्षा के संबंध में प्रथम, याद रखिए, प्रथम अंतरराष्ट्रीय मानव पर्यावरण सम्मेलन को जो है 1974 में आयोजित किया गया था। उसके स्थान को पूछ रहा है। पहला ऑप्शन आपसे कह रहा है कि न्यूयॉर्क है, दूसरा आपका रियो डी जेनेरियो है आपका, तीसरा आपका पेरिस है और चौथा आपका स्टॉकहोम है। तो इसका उत्तर आप लोग अपनी कॉपी में लिख लीजिए सबसे पहले, उसके बाद इसका आंसर देखिएगा, ठीक है ना, उसके बाद इसका उत्तर आप लोग देखिएगा। तो इसका करेक्ट आंसर जो है, इसका करेक्ट आंसर आपका क्या होगा, दो सेकंड, हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा इसको जान लीजिए। तो करेक्ट आंसर आपका क्या होगा, स्टॉकहोम होगा। क्या होगा, स्टॉकहोम होगा। देखिए कह रहा है कि पर्यावरण शिक्षा के संबंध में जो सबसे पहला अंतरराष्ट्रीय पर्यावरण पर्यावरण सम्मेलन जो हुआ था वो 1972 में, कब से कब, पांच से पांच से सोलह जून, ठीक है, पांच से सोलह जून के बीच में ये सम्मेलन हुआ था। इसमें कुल 113 देश, कितने, 113 देश शामिल हुए थे, ठीक है, 113 देश इसमें शामिल हुए थे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन रहा। इसमें और भी चीजें अगर हम बात करेंगे, इसमें अगर हम लोग बात करेंगे कि भारत में, ठीक है, कि भारत में जो है पर्यावरण शिक्षा की स्थापना या भारत में पर्यावरण शिक्षा जो है कब आया, किस सन में आया, इसको भी हम लोग को नोट डाउन करना है। तो नोट डाउन कर लीजिएगा उन्नीस सौ चौरासी में। कब आया था, उन्नीस सौ चौरासी में, अगस्त उन्नीस सौ चौरासी में जो है पर्यावरण शिक्षा की बात इसके अंतर्गत करी गई थी। क्लियर, ये पॉइंट क्लियर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू आप देखें, क्वेश्चन नंबर टू देखिए बहुत अच्छा है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर टू देखिए आप, देखिए इसमें कह रहा है कि यह निष्कर्ष, कभी भी क्वेश्चंस को जो हम लोग पढ़ते हैं तो क्वेश्चन को बड़ी बारीकी से हर एक शब्दों को नाप तौल कर पढ़ना चाहिए या समझना चाहिए, तभी हम प्रश्नों, प्रश्न को कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं। जब, क्योंकि इसका उत्तर जो है प्रश्न का जो है क्वेश्चन का जो है आंसर उसके क्वेश्चन में ही छिपा रहता है, बस उसको सावधानी पूर्वक अगर हम लोग पढ़ लेंगे तो हमारा क्वेश्चन ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएगा। चलिए सबसे पहले कह रहा है कि यह निष्कर्ष की जब दो कारक, मतलब दो चीजें हों, दो कारक, दो कारक एक साथ चलते हैं, दो कारक एक साथ चलते हैं तो उनमें से एक कारण तथा दूसरा परिणाम होना चाहिए। जब कभी एक कारण होता है और दूसरा उसका परिणाम होता है तब वो क्या कहलाता है। पहला आप, पहला ऑप्शन आपके सामने क्या है, पहला ऑप्शन कह रहा है कि मेटा एनालिसिस है, दूसरा आपके कह रहा है कि हेलो इफेक्ट है, तीसरा आपका पोस्ट हैक फैलसी है, चौथा आपका रिसर्च सिंथेसिस है। ठीक है, तो आप लोग आंसर बताएँ इसका। आप लोग इसके, इस क्वेश्चन के आंसर को वीडियो को पॉज करके आंसर लिखेंगे, उसके बाद आपको समझ में आएगा। ठीक है ना, उसके बाद आपको ये समझ में आएगा। चलिए अब देखिए इसमें मेटा एनालिसिस क्या होता है। मेटा एनालिसिस आपको पता होना चाहिए कि मेटा एनालिसिस जो है, मेटा मीन्स क्या होता है, कई चीजें जब एक साथ लेकर हम आते हैं तो उसका जो है डाटा एनालिसिस करने के लिए जब जब हम लोग रिसर्च करते हैं, रिसर्च करने के दौरान हम लोग आंकड़ों को इकट्ठा करते हैं, डाटा को कलेक्ट करते हैं, तो कलेक्ट करने के बाद जब उनका हम एनालिसिस करते हैं, जब कई डाटा मिल जाते हैं, कई ढेर सारे डाटा मिल जाते हैं और तब हम उनका एनालिसिस करते हैं तो वो आपका मेटा एनालिसिस होता है। और ये क्वांटिटेटिव होता है, मात्रात्मक रूप में होता है आपका ये, ठीक है ना, ये मात्रात्मक रूप में होता है। दूसरा आपसे कह रहा है कि हेलो इफेक्ट क्या होता है। हेलो इफेक्ट में क्या होता है, किसी भी एक व्यक्ति के किसी एक गुण को ही देखकर, मतलब किसी एक व्यक्ति को, जैसे मान लो हम लोग देखते हैं कोई व्यक्ति जो है सौंदर्य, वो बहुत ज्यादा खूबसूरत है, तो हम उसकी खूबसूरती के आधार पर उसके अन्य गुणों को भी हम लोग पहले से ही सोच लेते हैं कि इसकी चीजें ऐसी होंगी वैसी होंगी, बल्कि उसका जब आप देखते हो किसी में कोई अच्छाई होती है तो कुछ ना कुछ कमी भी होगी। तो ये आपका हेलो इफेक्ट होता है, किसी एक के आधार पर दूसरी के बारे में भी सोच लेना होता है। फिर आपका था post hoc fallacy. Post hoc fallacy जब आप डॉक्टर अरुण कुमार सिंह सर की किताब जब उठाएँगे रिसर्च की, उसमें जब आप जो है एक्सपोस्ट फैक्टो रिसर्च पढ़ेंगे तो एक्सपोस्ट फैक्टो में ये आपका दिया post hoc fallacy. Post hoc fallacy उस बुक में आपको पढ़ने को मिलेगा एक्सपोस्ट फैक्टो में। तो एक्सपोस्ट फैक्टो में क्या होता है, जब कभी घटना घट जाती है तो उस घटना, जो घटना घटती है उसका कारण जो है उसके सामने होने वाली चीजों पर हम लोग संभावना प्रकट करते हैं। मतलब कारण कारण के साथ साथ परिणाम, मतलब जो कॉज के साथ रिजल्ट की भी हम एक्सपेक्टेशन हम लोग करना शुरू कर देते हैं, ठीक है ना, एक्सपेक्टेशन करना शुरू कर देते हैं। जैसे ठीक है, ये फैलसी पोस्ट हैक तो है, पोस्ट हैक मतलब पहले जो घटना घट चुकी हो उसके साथ साथ कोई दूसरी चीजें चलती हो तो उसके बारे में क्या, जैसे मान लो हम क्या है, हम एग्जाम देने मान लो एक बच्चा जाता है, अब एग्जाम देने के लिए उसने एक जूता नया पहना और जूता पहनने के बाद गया एग्जाम देने और उसने उसका एग्जाम जो अच्छा हुआ, तो वो उसके मन में ये अवधारणा आ गई कि मैंने ये वाला जूता पहना था, अर्थात ये जूता मेरे लिए लकी है, अब मैं इसी जूते को पहन के जाऊंगा तो एग्जाम मेरा अच्छा होगा। अब देखो इस कारण का परिणाम भी निकाल लिया उसने, तो ये क्या है, जबकि ये बात सच नहीं है लेकिन फिर भी उसने ये बात सोच लिया, इसीलिए इसको कहा जाता है पोस्ट हैक फैलसी, ठीक है ना। जब फर्स्ट पेपर हम लोग पढ़ेंगे तो उसमें जो है आपका इंडियन लॉजिक में जो आपका फैलसीज आती है उसमें आपको ये भी चीज पढ़ने को मिलेगी। क्लियर? तो ये पॉइंट, तो ये आपका करेक्ट आंसर नंबर सी हो जाएगा। और रिसर्च सिंथेसिस क्या होता है, शोध संश्लेषण क्या होता है, जब कई विश्लेषण करने मतलब विश्लेषण करने के बाद उनका संश्लेषण करते हैं, उनमें इकट्ठा करके उनकी चीजों को जानने का प्रयास करते हैं तो वो संश्लेषण के रूप में आता है। तो आपका आंसर कौन है, आंसर नंबर सी आपका करेक्ट है, ठीक है ना, आंसर नंबर सी आपका करेक्ट है यहाँ पर। क्लियर? ठीक है, तो अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन भी देखिए बहुत आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, बहुत पॉइंट ऑफ व्यू से आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपका। चलिए इसको हम लोग देखते हैं। इसमें क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन को पढ़ेंगे सबसे पहले। कह रहा है कि गांववासी, क्या कह रहा है, गांववासी नगरवासियों का अनुकरण करते हैं। मतलब गांव में जो रहने वाले हैं वो शहर में जो रहने वाले लोग उनके सामने आते आते हैं तो वो उनका जो है अनुसरण करना शुरू कर देते हैं। पहला पॉइंट। फिर दूसरा कह रहा है, दूसरा इसमें क्या कह रहा है, थोड़ा सा छिप गया क्या, अब दिख रहा होगा, ठीक है, ओके, अब दिख रहा है, ठीक है, ठीक है। तो इसमें ये हो गया। फिर दूसरा कह रहा है कि नगरीकरण सामाजिक परिवर्तन का एक सामाजिक परिवर्तन का विशिष्ट और स्पष्ट रूप है। अब देखिए यहाँ पे पहला पॉइंट तो आपसे क्या कहा गया, पहला पॉइंट कहा गया कि जितने भी नगरवासी होते हैं वो क्या करते हैं, वो शहरवासियों की नकल करते हैं या शहरवासियों का अनुकरण करते हैं, ठीक ना। फिर दूसरा आपसे क्या कहता है, दूसरा ये कहता है कि जो है इसमें, ठीक है, इसमें दूसरा दूसरा क्या कह रहा है, दूसरा इसमें कह रहा है कि नगरीकरण जो है सामाजिक परिवर्तन का एक विशिष्ट और स्पष्ट रूप है आपका, ठीक है ना, स्पष्ट रूप है आपका। तो इसमें आप अब आप बताइए कौन सा कौन सा आंसर इसमें सही होगा, ठीक है, कौन सा आंसर इसमें सही होगा। लेकिन अब इसमें जब कभी ऐसे क्वेश्चंस को करना होता है तो इसका एक तरीका हम लोगों ने सीख रखा है, क्योंकि लगाकर। अगर क्योंकि लगाकर आपका प्रश्न सही बनता है उत्तर तो आप उसको सही मानेंगे, नहीं तो फिर उसमें कुछ ना कुछ कमी निकालेंगे। तो पहला आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है नगरवासी, नगरवासी नग, नगरवा मतलब कह रहे हैं गांववासी जो है नगरवासियों का अनुकरण करते हैं, क्योंकि नगरीकरण सामाजिक परिवर्तन का विशिष्ट और स्पष्ट रूप है। तो क्या दोनों में कोई संगतता मिल रही, दोनों में कोई मिलान मिल रहा है, जोड़ा नहीं मिल रहा, कुछ नहीं मिल रहा? तो कहने का मतलब दोनों कंडीशन तो सही है, लेकिन दोनों एक दूसरे की व्याख्या सही तरीके से नहीं कर पा रहे। इसका मतलब हुआ कि ए और आर दोनों सही है, लेकिन आर जो है ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है। तो आपका कौन सा उत्तर हो जाएगा, बी वाला, कि क्या कह रहा है, कह रहा है ए और आर दोनों सत्य हैं तथा आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। ठीक है, तो ये क्वेश्चंस को क्योंकि लगाकर जब आप अपने एग्जाम में करेंगे तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन गलत होने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाएगी। ठीक है, तो प्रश्न नंबर तीन ये रहा आपके सामने। अब प्रश्न नंबर चार की तरफ हम लोग चलते हैं। प्रश्न नंबर चार, प्रश्न नंबर चार पढ़ते हैं हम लोग, कौन सा होगा इसमें, ठीक है ना। प्रश्न नंबर चार में लोग देखते हैं। प्रश्न नंबर चार में सबसे पहले पेन ले लें हम लोग, एक कलर ले लेते हैं, उससे आपका हो जाएगा। ठीक, सबसे पहले यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कह रहा है निम्न में से कौन सी संस्था भारत में सभी प्रकार के अध्यापक शिक्षा पाठ्यक्रमों को मान्यता प्रदान करती है आपका, ठीक है, मान्यता प्रदान करती है। तो यहाँ पर ये हटा दो, तो ये ये बहुत आसान क्वेश्चन है, इसको सब लोग बता ले जाएंगे। ठीक है, सब लोग बता ले जाएंगे। क्यों? क्योंकि शिक्षक शिक्षा के लिए एनसीटीई ही एक ऐसी संस्था है जो कार्य करती है। ठीक है, अब यहां पर हम बात करें सबसे पहले एआईसीटीई की स्थापना 1945 में होती है। ठीक है, नैक नैक की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे के नियम के अनुसार उन्नीस सौ पंचानवे में इसकी स्थापना है। एनसीईआरटी की स्थापना 1961 में होती है आपकी, 1961 में होती है। और एनसीटीई की स्थापना कब होती है आपकी?
ठीक है ना। एनसीटीई की स्थापना जो है, एनसीटीई की स्थापना ये आपका चौरानवे होगा, ठीक है ना। ये आपका क्या, नैक का जो होगा, नैक वाला उन्नीस सौ चौरानवे में होता है, ठीक है ना, नैक वाला उन्नीस सौ चौरानवे में होता है और एनसीटीई की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में आपकी होती है। पंचानवे में ये गलत हो गया, फिर से लिखते हैं हम लोग ना। चलिए पेन ले लें, साफ साफ लिखेंगे सब लोग, ठीक है ना। सबसे पहले यहाँ पे एन सी टी ई, ये टाइपिंग मिस्टेक हो गई है। सबसे पहले एनसीटीई की बात करेंगे तो 1945 है आपका, ठीक। नैक, नैक की बात करेंगे तो उन्नीस सौ चौरानवे है आपका, ठीक है ना। एनसीईआरटी की बात करेंगे 1961 है आपका, और एनसीटीई की बात करेंगे उन्नीस सौ पंचानवे है, ठीक है। तिरानवे के आधार पे पंचानवे में इसकी स्थापना होती है, ठीक है। ठीक, तो ये आपका रहा यहाँ पर। कुछ लोग, कुछ लोग यहाँ पर ये कहेंगे कि नहीं 1900, याद रखिएगा कभी-कभी आपको ऑप्शन में अगर पंचानवे ना मिले तो आपको उन्नीस सौ तिरानवे लगाना है ना। उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी बात तो कही थी, उन्नीस सौ तिरानवे के आधार पर इसको संवैधानिक निकाय के रूप में, संवैधानिक रूप में उन्नीस सौ पंचानवे में इसको लागू किया गया था आपका, ठीक है। एनसी तो आपका ये आपका ए आई सी टी ई ये तकनीकी शिक्षा के लिए कार्य करता है आपका। नैक है, नैक जो है मूल्यांकन कार्य करता है सभी जो है उच्च शिक्षण संस्थाओं का। और ये आपका एनईपी 2020 में इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है, एनएसी कर दिया गया है। इसको भी ध्यान में रखना है हम लोगों को। फिर एनसीईआरटी, एनसीईआरटी क्या करती है, आपकी कक्षा कक्षा छह से लेके कक्षा बारह तक की सभी किताबों का जो है पाठ्यक्रमों को छापने का, निर्माण करने का कार्य जो है एनसीईआरटी करती है, ठीक है। फिर आपका एनसीटीई आता है, ये क्या होता है, शिक्षक शिक्षा से संबंधित जितने भी नियम कायदे कानून होते हैं सब एनसीटीई के नियम के आधार पर ही जो होते हैं आपका, ठीक है। उन्नीस सौ पंचानवे ज्यादातर बेहतर होता है, लेकिन अगर दो यहाँ पर उन्नीस सौ तिरानवे और पंचानवे एक साथ कभी नहीं दिया जाएगा आपका, ठीक है ना, ये है कंडीशन, ठीक। तो आपका आंसर कौन सा है, ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट है आपका। चलिए अब क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच देखिए ना, क्वेश्चन नंबर पांच आप देखिए अपने स्क्रीन पर, और इस क्वेश्चन नंबर पांच का उत्तर में भी सब लोग बिल्कुल सही उत्तर देंगे, ठीक है ना, बिल्कुल सही उत्तर देंगे। चलिए अब इसको, अब क्वेश्चन नंबर पांच की बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर पांच में देखिए आपसे क्या कहा गया है। क्वेश्चन नंबर पांच में आपसे कहा गया है, इसमें देखिए ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच में आप देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच में क्या कहा गया है, इसको नोट डाउन करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है कि केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड, ये क्या है, बोर्ड की स्थापना। ठीक है, क्या कह रहा है, केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड की स्थापना की गई थी, अर्थात की गई थी, कब की गई थी, यहाँ पर देखते हैं। तो आपसे क्या है, आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा 1921 दिख रहा है, 1945 है, 1961 है, उन्नीस सौ बासठ है। तो वास्तविकता में तो ये ये चारों ही इसके आंसर नहीं है। क्यों? क्योंकि केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड की स्थापना जो है कब होती है, 1920 में होती है। कब होती है? 1920 में होती है। लेकिन इसी के आसपास के उत्तर को हम लोग जब देखेंगे तो 1921 इसके आसपास दिखाई देता है। इसलिए 1921 में केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड की स्थापना होती है आपकी। ठीक है, लेकिन ये अंग्रेज ब्रिटिश के द्वारा इसका कार्य क्या होता है, ये शिक्षा के क्षेत्र में जो है अपने जो है सलाह देती है, अपने विचारों को देती, क्या चीज करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ये इसका काम यही है। लेकिन 1900 जो है 23 में इसको भंग कर दिया जाता है। भंग करने के बाद दोबारा ये बाद में बनता है। ठीक है, दोबारा ये बनता है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, 1920 है। लेकिन जब 1920 नहीं है तो इसी के नियर अबाउट जो आंसर आपका करेक्ट होगा 1921 आप इसको लगाएँगे आप। ठीक है, ये हो गया क्वेश्चन। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छह देखिए, छह नंबर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छह देखिए, छह में क्या होगा आपका करेक्ट आंसर सबसे पहले। ठीक है, अब देखिए इसमें क्या कह रहा है, इसमें कह रहा है कि सृजनात्मक चिंतन की प्रक्रिया का सही क्रम क्या है। अब सृजनात्मक चिंतन, सृजनात्मकता होती क्या है, सृजनात्मकता है क्या, इसको जब हम लोग जान लेंगे तो इसको, इसके आंसर को भी हम लोग बहुत अच्छे तरीके से भी डिस्क्राइब कर सकते हैं। सबसे पहले सृजनात्मकता वो चीज होती है जो हमेशा कक्षा में लगातार प्रथम ना आए, मतलब किसी भी एक सवाल को जब कई तरीकों से वो करना सीख जाए, या आप इसका एग्जाम्पल हम दे सकते हैं, आपने देखा होगा प्रिज्म, प्रिज्म के बारे में पढ़ा होगा, जब उसमें रेज पड़ती हैं, किरणें पड़ती हैं, तो उसमें क्या होता है, प्रिज्म के पास पड़ने के बाद वो फैल जाती हैं, विबग्योर जिसको बोलते हैं ना, सात रंगों में फैल जाती हैं। तो वो सात रंगों में फैलना, अर्थात बच्चा भी जो क्रिएटिव चाइल्ड होता है, जो सृजनात्मक बालक होता है वो भी क्या करता है, किसी एक समस्या के आने पर उस समस्या का कोई एक हल ना करके उसको कई प्रकार के हल उसको बताना शुरू कर देता है, या समस्या का समाधान करने के लिए उसको ज्यादा समय की आवश्यकता नहीं होती है और वो समस्या को बहुत आसानी से सॉल्व कर लेता है, है? इसी में अभिसारी और अपसारी भी आता है। तो अपसारी जो बालक होते हैं वो सृजनात्मक बालक होते हैं आपके, इसको भी हम लोग को ध्यान में रखना है। अब इसके स्टेप्स की बात कर रहा है कि इनके चरण कौन कौन से हो गए, सही क्रम, सही क्रिया नहीं, सही क्रम हो गए यहाँ पर, सही क्रम, ठीक है, सही क्रम क्या होगा। तो सबसे पहले देखिए, जब कभी ऐसी कंडीशन आती है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, किसी भी चीज को अगर क्रिया आपका क्या है, आप हाँ क्रिएटिव थिंकिंग है, क्रिएटिव थिंकिंग में सबसे पहले प्रिपरेशन करेंगे। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, प्रिपरेशन करेंगे। सबसे पहले हम लोग प्रिपरेशन करेंगे नंबर एक पर, ठीक है ना। सबसे पहले हम प्रिपरेशन करेंगे, प्रिपरेशन करने के बाद इंक्यूबेशन करेंगे, उद्वहन करेंगे हम लोग। नंबर दो इंक्यूबेशन होता है आपका, ठीक है, इंक्यूबेशन होता है। फिर नंबर तीन पर हम लोग क्या करेंगे, नंबर तीन पर हम लोग इल्यूमिनेशन करेंगे ना, इल्यूमिनेशन, ठीक है ना, इल्यूमिनेशन करेंगे हम लोग। और चौथे नंबर पे हम लोग क्या करेंगे, ये कह रहे हैं expression of ideas. Expression of ideas की अगर हम बात करेंगे तो इसमें क्या आता है, यहाँ पर सत्यापन, जिसको हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, सत्यापन बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, ज्यादातर आपको सत्यापन पढ़ने को मिलेगा यहाँ पर, इसको बोलते हैं वेरिफिकेशन। क्या बोलते हैं, वेरिफिकेशन, ठीक है ना। एग्जाम में ये नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है, ये नोट डाउन कर लीजिएगा। अब प्रिपरेशन देखिए, प्रिपरेशन कितने नंबर पर है, प्रिपरेशन नंबर दो पर है आपका, ठीक है। फिर आपका इंक्यूबेशन, इंक्यूबेशन नंबर तीन पर है आपका, ठीक है, नंबर तीन पर है। फिर इल्यूमिनेशन कितने पर है, इल्यूमिनेशन नंबर आपका एक पर है आपका। फिर आपका ये आपका सत्यापन या एक्सप्रेशन ऑफ आइडियाज की हम बात करेंगे तो आइडियाज या एक्सप्रेशन ऑफ, ये आपका वेरिफिकेशन के अंतर्गत आएगा, ये चार नंबर पर है। तो दो तीन एक चार, दो तीन एक चार कौन सा है, ये चौथा वाला आंसर आपका करेक्ट हो गया। लेकिन याद रखिएगा कभी-कभी लास्ट में एक और आ जाता है, जो लास्ट में आता है वो आपका आता है कभी-कभी, मैं भी कभी-कभी वैसे चार ही होते हैं, लेकिन आपका अगर पांच अगर कभी दे जाए तो पांचवा क्या हो जाता है, इम्प्लीकेशन होता है। क्या होता है, इम्प्लीकेशन।
इम्प्लीकेशन आपका होता है पांचवा। अगर इनकेस कभी अगर आ जाए ऐसा तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, पांचवा आप इम्प्लीकेशन आपका आता है, ठीक है। तो ये पॉइंट आप लोग नोट डाउन करिएगा, ठीक है ना। इसको आप इसका या तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको आप लिख लीजिए। क्लियर हो गया? चले अब क्वेश्चन नंबर सात आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर सात को देखें आप, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सात हम लोग देखते हैं, मुदालियर आयोग संबंधी है ना। ठीक, क्वेश्चन नंबर सात देखिए आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर सात में देखिए आपसे क्या कह रहा है, ठीक है, कह रहा है कि निम्न में से निम्न में से संतुति मुख्यतः मुदालियर आयोग द्वारा नहीं, याद रखिए ये क्या कह रहा है, नहीं, नहीं की गई है। अब चलिए, जब नहीं की गई तो नहीं वाली पॉइंट को हम लोग यहाँ पर पढ़ते हैं। क्या कह रहा पहला, पहला कह रहा है आपसे कि क्या कह रहा, बहुउद्देशी, मतलब कह रहा है कि स्टैब्लिशमेंट ऑफ मल्टीपर्पस, क्या कह रहा, मल्टीपर्पस स्कूल। तो मल्टीपर्पस स्कूल की बात जो है मुदालियर आयोग ने करी है, ठीक है। और इसकी स्थापना कब होती है, उन्नीस सौ बावन में होती है, याद याद रखिए बावन तिरपन आप लिख लेंगे। कब, बावन तिरपन में इसकी स्थापना होती है। इसको आप लोग नोट डाउन कर लेंगे आप, क्लियर। अब इसमें आपका ये मल्टीपर्पज स्कूल की बात जो है मुदालियर आयोग नहीं करी है। फिर दूसरा कह रहा है कि सामान्य विद्यालय तंत्र का निर्माण, सामान्य विद्यालय तंत्र का निर्माण तो नहीं बोला इन्होंने। सामान्य जब मल्टी, भाई देखिए जब मल्टीपर्पज बोल दिया, मल्टीपर्पज स्कूल बोल दिया, तो ये आपका क्यों कॉमन कॉमन स्कूल सिस्टम की बात करेगा, कॉमन स्कूल सिस्टम की बात ये नहीं करता है। फिर तीसरा आपका संचालन, ये कह रहा है कि माध्यमिक विद्यालय, क्या कह रहा है, माध्यमिक विद्यालय की आ, अंतिम परीक्षा संचालन का उत्तरदायित्व विशेष रूप से सृजित माध्यमिक बोर्डों को बोर्डों द्वारा किया है। मतलब बोर्ड एग्जाम जो है मुदालियर आयोग ने ही बोला है आपका। फिर तीसरा कह रहा है कि लास्ट वाला कि विद्यालय पाठ्यक्रम की कुल अवधि 12 वर्ष से घटाकर 11 वर्ष किया जाना चाहिए, ठीक है। तो ये सब अनुशंसाएं उसमें करी थी, लेकिन कॉमन स्कूल सिस्टम की बात नहीं करी थी। ये नोट डाउन करके आप लोग रख लीजिए। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है आपका, क्लियर। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है आपका, ठीक। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए आप।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन देखें। और ये तो ये क्वेश्चन जो है आपकी जबान पे रटा होना चाहिए कि ये इसके क्वेश्चन में आपको कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। इसको बड़ी आसानी से आप लोग कर सकते हैं, हम लोग कर सकते हैं, क्योंकि रिसर्च के स्टेप जो लोग जानते हैं वो बहुत आसानी से करेंगे, जो लोग नहीं जानते हैं उनके लिए भी ये बहुत सरल होने वाला है। ठीक है, देखिए सबसे पहले क्या कह रहा है, कह रहा है कि शोध कार्य करने के कुछ चरण नीचे दिए गए हैं, सही क्रम की पहचान कीजिए। जब कभी हम रिसर्च करते हैं, शोध करते हैं, तो शोध करने के लिए हमें क्या होना चाहिए, हमारे पास कोई ना कोई प्रॉब्लम तो होना चाहिए, कोई ना कोई समस्या तो होना चाहिए। बिना समस्या के हम क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, ऐसे ही बस घूमते रहेंगे। नहीं तो हमारे पास कोई ना कोई उद्देश्य होना चाहिए, कोई ना कोई टॉपिक होना चाहिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए, कुछ कार्य करने के लिए, ठीक है ना। क्योंकि बिना लक्ष्य के जो इंसान होता है, मनुष्य जो बिना लक्ष्य के जो इंसान जीवित रहता है, जिंदा रहता है, वो एक जानवर के समान है, क्योंकि जानवरों का कोई लक्ष्य नहीं होता। लेकिन हम लोग इंसान हैं, बुद्धिजीवी प्राणी हैं, ठीक है, हम लोगों को आपके प्रकृति ने सबसे बुद्धिमान जीव के रूप में रखा है, तो हम लोगों का कोई ना कोई उद्देश्य होना चाहिए। जो उद्देश्य रहित है वो समझ लीजिए धरती का बोझ है आपका। ठीक, चलिए रिसर्च में हम लोग बात करते हैं। रिसर्च में सही क्रम क्या होता है, सबसे पहले हम लोग का क्या होता है, पहला कह रहा है परिकल्पना का प्रतिपादन, प्रदत्तों का संग्रह, विश्लेषण, कह रहा है कि शोध समस्या की पहचान, परिकल्पना। तो हमने बताया ना, सबसे पहले कोई ना कोई हमें प्रॉब्लम मेरे पास हुई है, तो सबसे पहले हम शोध समस्या की पहचान करेंगे। नंबर एक पर क्या हो गया, शोध समस्या की पहचान। ठीक, शोध समस्या की पहचान आपका सबसे पहले आ गया। ठीक है, फिर दूसरे नंबर पे क्या आएगा, जब शोध समस्या की पहचान करेंगे तो शोध समस्या की पहचान हमने कर ली, फिर हाइपोथेसिस आपका, इस प्रश्न के अनुसार आपका हाइपोथेसिस आएगा। क्या है आपका आएगा, हाइपोथेसिस, परिकल्पना। अब परिकल्पना होती क्या है, हम लोग देखते नहीं है, हम लोग के सामने जो भी प्रॉब्लम आती है, अब उस प्रॉब्लम का कुछ ना कुछ हल निकालने के लिए सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं। तो कह सकते हैं कि जब कभी हमारे सामने कोई समस्या आए, उस समस्या के हल के लिए हम पहले से ही कोई समाधान ढूंढ रखें। मतलब कोई समस्या, कोई बला आने वाली है, उस बला से हटने के लिए कोई ना कोई कारण या कोई ना कोई हल जरूर निकाल रखें। तो उस समस्या का हल करने के लिए जो हम बना कर रखते हैं उसी को हम लोग परिकल्पना कहते हैं। किसी भी समस्या का संभावित समाधान आपका क्या कहलाता है, परिकल्पना कहलाता है, हाइपोथेसिस कहलाता है। तो दूसरे नंबर पे ये आ गया आपका। फिर इसके तीसरे नंबर पे आपका क्या आता है, तीसरे नंबर पे आपका आता है प्रदत्तों का संग्रहण।
एवं विश्लेषण, मतलब आ, क्या करेंगे, collection the data and data and data analysis, ठीक है, क्या है, प्रदत्तों का संग्रहण और विश्लेषण, मतलब कलेक्शन ऑफ डाटा एनालिसिस हम लोग करेंगे, ठीक है, एनालिसिस करेंगे और सिंथेसिस दोनों चीजें करेंगे, एनालिसिस और सिंथेसिस आपका दोनों आ जाएगा आपका। तो ये आपका क्या हो जाएगा, विश्लेषण और संश्लेषण, ठीक, विश्लेषण एवं संश्लेषण, ठीक, विश्लेषण और संश्लेषण आता है। और चौथे पे आपका जो आपका चौथा ऑप्शन आपका बच रहा है क्या, परिकल्पना का परीक्षण, टेस्टिंग द हाइपोथेसिस, आपके क्या आएगा, परीक्षण। परीक्षण किसका करेंगे, परिकल्पनाओं का परीक्षण हम लोग करते हैं, हाइपोथेसिस का हम लोग परीक्षण करते हैं। तो ये ऐसे आप करेंगे तो आपका आंसर कौन आएगा, आपका आंसर नंबर तीन आपका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है पॉइंट, आपका ऑप्शन नंबर तीन आपका एकदम करेक्ट हो गया है यहाँ पर, ठीक है। तो किसी किसी को किसी प्रकार की अगर कोई भी समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। यदि आपको ये वीडियो समझ में आ रहा हो, अच्छा लग रहा हो, तो आप और लोगों को भी शेयर करिए, लाइक करिएगा, ठीक है, और कमेंट के द्वारा बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसे लग रहे हैं, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन तो और अच्छा है, मतलब कि आप जैसे जैसे हमारे साथ जुड़ते चले जाएंगे वैसे वैसे आपको जो प्रश्न है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बेहतरीन तरीके से आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले क्या कह रहा है, सबसे पहले आपसे कह रहा है कि बौद्ध शिक्षा के अष्टांगिक मार्ग की बात कर रहा है। तो बौद्ध शिक्षा के अष्टांगिक मार्ग की जब हम बात करते हैं तो इसमें देखिए क्या आएगा आपका, बौद्ध शिक्षा के अष्टांगिक मार्ग की हम बात करेंगे तो क्या आएगा आपका, ठीक है। तो इसमें देखिए सबसे पहले अगर हम बौद्ध शिक्षा की बात करेंगे तो बौद्ध शिक्षा में अष्टांगिक मार्ग में कुल आपके आठ अष्टांगिक मार्ग होते हैं। कितने हैं, आठ अष्टांगिक मार्ग होते हैं, ठीक है। तो अब अष्टांगिक मार्ग की बात कैसे है ये भी जान लो। जब बौद्ध धर्म की बात करेंगे, बौद्ध शिक्षा की बात करेंगे, तो बौद्ध शिक्षा में बताया गया है इस संसार में चार प्रकार के सत्य हैं, चार आर्य सत्य है। सबसे पहले क्या है, सबसे पहले है दुख, दुखम, मतलब संसार में दुख ही दुख है। दूसरा है दुख समुदय, या संसार दुखों से भरा हुआ है। फिर तीसरा आता है दुख निरोध, ठीक, दुख निरोध मतलब इस दुख का समझ, इस दुख का हल भी है, ठीक है, इस दुख का हल भी है। फिर चौथा आता है दुख निरोध प्रतिपथ गामिनी, जिसमें जो है आठ अष्टांगिक मार्गों की बात यहाँ पर बताई गई है। कितने, आठ अष्टांगिक मार्गों की बात यहाँ पर बताई गई है। सबसे पहले अष्टांगिक मार्ग हम बात करेंगे ना, अष्टांगिक मार्ग। ठीक, अष्टांगिक मार्ग की बात हम करेंगे तो आठ अष्टांगिक मार्ग की बात अगर यहाँ पे हम करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर देखते हैं सबसे पहले, ठीक है, तो सबसे पहले नंबर एक पर देखिए आपका क्या आएगा। नंबर एक, नंबर एक पे सबसे पहले क्या आता है, सम्यक दृष्टि आती है। क्या आती है? सम्यक दृष्टि। नंबर दो सम्यक दृष्टि, नंबर दो पे सम्यक संकल्प, नंबर तीन पे सम्यक वाक। ठीक है, सम, आपका क्या आया, सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांत आता है आपका, सम्यक कर्मांत। नंबर पांच सम्यक आजीविका। ठीक है, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीविका। कौन कौन सा हुआ आपका, सम्यक दृष्टि हो गया, सम्यक, सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांग, सम्यक आजीविका। फिर आता है सम्यक व्यायाम, सम्यक व्यायाम आता है। ठीक है, सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीविका, सम्यक व्यायाम। नंबर सात, फिर आपका सम्यक स्मृति आती है। क्या आती है? सम्यक स्मृति आती है। फिर नंबर आठ पर सम्यक समाधि आता है, समाधि आ जाता है। तो ये आपके टोटल आठ अष्टांगिक मार्ग होते हैं, जिसमें सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांग, सम्यक आजीविका, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति और सम्यक समाधि है। अब इसी से रिलेटेड आपके क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन में देखते हैं हम लोग क्या दिया है आपको। ठीक, इस क्वेश्चन में आप देखिए क्या कह रहा है, इसमें कह रहा है कि बौद्ध शिक्षा के अष्टांगिक मार्ग के अनुसार सही क्रम कौन सा है। तो सबसे पहले क्या था, सम्यक दृष्टि, सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मान, सम्यक आजीविका। ये आपका देखिए नंबर तीन, सबसे पहले नंबर तीन तो यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, ठीक है, यहाँ पर भी दोनों जगह है आपका, ठीक है, दोनों जगह यहाँ पर आ रहा है। फिर आपका आता है सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प आता है। फिर आपका आता है नंबर, फिर इसके आ जाता है सम्यक का कर्मान, सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक। देखिए आप इसको जो मैंने बनाया है उसके हेल्प आप ले सकते हैं। देखिए कहते हैं सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांग। कर्म की बात कर रहा है तो तीसरे नंबर पर कर्म आ गया और आपकी स्मृति सबसे लास्ट में आ गई। ठीक है, आपकी स्मृति सबसे लास्ट में आ गई। तो आप देखिए कौन सा हो जाएगा नंबर।
पेन चले आता है बार बार, देख लेते हैं अभी। ठीक है, तो यहाँ पर नंबर एक, नंबर दो, फिर नंबर तीन और चार, ये आया, मतलब कि तीन चार दो एक, ये आपका करेक्ट आंसर आपका हो गया यहाँ पर। क्लियर, करेक्ट आंसर आपका कौन सा हुआ? करेक्ट आंसर आपका ये वाला आपका उत्तर हो गया यहाँ पर। क्लियर है पॉइंट यहाँ पर इतने जो आपको ग्राफ बनाया है उस ग्राफ के अनुसार मैंने बताया है, उसमें ही आपको पूरे के पूरे जब आप क्लास करेंगे, मैटर वाली क्लास करेंगे, जो आपकी ऑफलाइन क्लास होगी, उसमें और भी खूबसूरत तरीके से आपको इस क्वेश्चन का आंसर या और भी चीजें आपको बताई जाएंगी। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर टेन आप देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए और इसको बहुत आसानी से आप लोग बता सकते हैं कि राष्ट्रीय सेवा योजना किस स्तर पर लागू होती है। है ना? राष्ट्रीय सेवा योजना जो है किस स्तर पर लागू होती है? हाई स्कूल है, इंटरमीडिएट है, ग्रेजुएट है, आपकी इन सभी में से किस पर लागू होगी? ठीक है, किस पर लागू होगी? तो बताइए। सबसे पहले इसकी अगर हम बात करें कि इसकी जो है शुरुआत जो है कब होती है, तो इसकी शुरुआत 24 सितंबर से 24 सितंबर उन्नीस सौ उनहत्तर, चौबीस सितंबर उन्नीस सौ उनहत्तर से इसकी जो है शुरुआत होती है। और ये कक्षा 10 में क्लास टेंथ से नहीं बल्कि इंटरमीडिएट और ग्रेजुएट से होती है, इंटरमीडिएट और ग्रेजुएट से होती है। इसका मतलब बोथ बी एंड सी आपका करेक्ट है, आपका बी एंड सी आपका करेक्ट है आपका। ठीक है, राष्ट्रीय सेवा योजना, इसमें कुल 120 घंटे कार्य होते हैं। टोटल एक साल में 120, दो, दो साल में 240 घंटे आपको इसमें वर्क करना रहता है। इसका उद्देश्य होता है कि जो नौजवान युवक है उनमें जो है एकता की भावना जागृत करना, समाज सेवा, राष्ट्र सेवा, इन सब चीजों को उनके अंदर नैतिकता का विकास करने के लिए इसका निर्माण किया गया है। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन नंबर 11 पे चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए आपके, क्वेश्चन नंबर 11 में आपसे क्या कह रहा है, ये पेन ले लिया जाए, ठीक है ना, पेन ले लिया जाए। अब देखिए कह रहा है कि निम्न में से, निम्न में से कौन सी बुद्धि की अवधारणा का संबंध। अब देखिए बुद्धि की अवधारणा का संबंध, बुद्धि के तो कई बताए थे मैंने पिछली क्लास में जब हम लोगों ने पढ़ा था, एक कारक, द्विकारक, बहुकारक के बारे में पढ़ा था ना। ठीक है, तो कह रहा कि अर्थ और मूल्य की समस्या से है, मतलब किसका संबंध अर्थ और मूल्य की समस्या, वैल्यू की बात। तो वैल्यू की बात बताइए, क्या एकेडमिक इंटेलिजेंस करेगा क्या? नहीं करेगा आपका। ये भावात्मक क्या है, इमोशनल इंटेलिजेंस करेगा क्या? और देखिए मूल्य वैल्यू की बात जब कभी भी आएगी तो वो स्पिरिचुअलिटी में चली जाएगी, ठीक है। कहीं पर भी वैल्यू की बात जहां पर आएगी वहां आध्यात्मिकता ऑटोमेटिक जुड़ जाएगी आपकी, तो आध्यात्मिकता आपका करेक्ट हो जाएगा, आपकी सांस्कृतिक इसमें नहीं होगा आपका। करेक्ट कौन सा है? करेक्ट ऑप्शन आपका सी वाला आपका करेक्ट है, ठीक है। कौन सा है? सी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है आपका, ठीक है। चलिए अब इसके बाद जो क्वेश्चन आने वाले वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसका उत्तर आप लोग को, इसको पिछली क्लास में भी हम लोगों ने डिस्कस कर रखा है ना, पिछली क्लास में भी हम लोगों ने इसके बारे में डिस्कस कर रखा है। चलिए इसके बारे में बताइए, ठीक है। इसके बारे में आप लोग जरूर बताइएगा कमेंट करके कि ये क्वेश्चन आपको एक मतलब ये क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में छपने वाला है। ये ऐसा क्वेश्चन जो छपेगा ही छपेगा हंड्रेड परसेंट। सबसे पहले क्या आता है, मॉडर्न टीचिंग मॉडल, ठीक है, ये है आपका जो बता रहा है जे एस ब्रूनर का है। दूसरा कह रहा है कि मास्टरी लर्निंग मॉडल आपका जो ब्लूम का कह रहा है इसमें, ठीक है। तीसरा इंक्वायरी ट्रेनिंग मॉडल जो सचमैन का पूछताछ मॉडल है, और एडवांस ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज मॉडल जो है आसुबेल का है। तो इसमें कौन सा विकल्प जो है गलत है आपका, ठीक है, कौन सा विकल्प गलत है, ठीक है, कौन सा विकल्प गलत है, ठीक है। तो याद रखिए जे एस ब्रूनर का मैंने पिछली क्लास में भी बताया था, जे एस ब्रूनर ने डिस्कवरी दिया है, क्या दिया, डिस्कवरी लर्निंग दी है। तो ये पहला ऑप्शन आपका यहाँ पर सही होता है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है, कौन सा जोड़ा सही नहीं है। तो आपका पहला वाला बिल्कुल करेक्ट कह रहा है। इसमें क्या है, फिर इसकी बात होती है कि जब ये सही नहीं है तो इस मॉडर्न टीचिंग मॉडल को जो है किसने दिया है आपका, ठीक है, मॉडर्न टीचिंग मॉडल जो है किसने दिया है, तो इसके बारे में जॉइस जॉइस एंड व्हील ने दिया है। किसने दिया है, जॉइस एंड व्हील ने दिया है, ठीक है। किसने दिया, जॉइस एंड व्हील ने दिया है। इसको हम लोग ध्यान रखेंगे आप, और इसको जो है अपनी कॉपी में आप लोग नोट डाउन करिएगा। ये मॉडल जरूर आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, वही मैचिंग के लिए पूछा जाएगा। ये हंड्रेड परसेंट मैं बता रहा हूँ, ये हंड्रेड परसेंट आने वाला सवाल है, छपने वाला सवाल है। आप लिख लीजिए इसको और एग्जाम के बाद मुझसे मिलिएगा और बताइएगा कि सर जी ये आया था पेपर कि नहीं। आप खुद कहेंगे हाँ सर ये पेपर में छप कर आया था, ठीक है। इसको आप नोट डाउन करिए। आप क्वेश्चन नंबर बारह हम देखते हैं। बारह देखिए आपसे क्या कह रहा है।
बारह हम लोगों से हम लोगों से क्या कह रहा है, बारहवां नंबर क्वेश्चन आप पढ़ें और फिर इसके बाद हम लोग बात करते हैं बारह नंबर में, जो कि बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। कह रहा है कि निम्नलिखित में से क्या सहभागी प्रबंधन, ठीक है, याद रखिएगा पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट की बात कर रहा है, पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट की आवश्यकता, पूर्व आवश्यकता नहीं है, ठीक है, प्रबंधन की पूर्व आवश्यकता नहीं है। अब इससे संबंधित इसकी आवश्यकता नहीं है, कौन सा कह रहा है कि उत्पादकता पर ध्यान ना देना, तो क्या ये इसकी आवश्यकता नहीं है, उत्पादकता पर ध्यान ना देना? बिल्कुल आवश्यकता पर ध्यान ना देना, ये जो है क्या है, सहभागी प्रबंधन की क्या है, आवश्यकता नहीं है, ये गलत बात कह रहा है भाई, आवश्यकता पड़ती है। तो करेक्ट आंसर आपका तो पहले में ही मिल गया, पहले वाला, जबकि इसमें कह रहा है कि कर्मचारियों के विचारों में परिवर्तन लाना, ठीक है, तो ये तो नहीं है इसके में। फिर कह रहा है कर्मचारियों को शक्तियां प्रदान करने की इच्छा देना, फिर कह रहा है कि विभिन्न समूहों द्वारा अदा प्राप्ति हेतु मानदंड। तो पहला ऑप्शन आपका करेक्ट है, इसी को आप ले चलेंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखें आप, स्क्रीन को बड़ी कर दें। ठीक, क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि the main aim of educational supervision is, शैक्षिक पर्यवेक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है? ठीक है, शैक्षिक पर्यवेक्षण का, याद रखिए क्या कह रहा है, शैक्षिक पर्यवेक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है। जो शैक्षिक पर्यवेक्षण होगा वो शिक्षा से संबंधित ही कार्य करेगा और कोई काम नहीं करेगा। तो अब क्वेश्चन बड़े आराम से आप इसका आंसर देख लेंगे। आपको क्वेश्चन पकड़ना आना चाहिए कि हम क्वेश्चन का आंसर क्वेश्चन हमसे आखिर पूछ क्या रहा है। हमसे कोई कह रहा है कि भूख लगी है और हम उसको पानी पिलाए जा रहे हैं। अब कोई किसी को भूख प्यास लगी है, हम उसको खाना खिलाए जा रहे हैं, तो ऐसे नहीं होगा ना। जब तक उसकी चीजों को आप जानेंगे नहीं, पहचानेंगे नहीं तो हमसे बात क्या कह रहा है, क्या कहना चाह रहा है, तब तक हम उसके प्रश्न का उत्तर नहीं दे पाएंगे। वैसे ही इसमें भी कह रहा है जब शैक्षिक पर्यवेक्षण की बात कर रहा है तो शिक्षा से संबंधित ही कार्य करेगा। तो पहला कह रहा है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सुधार करना, ठीक। दूसरा क्या कह रहा है, कह रहा है कि विद्यालय परिसर में अनुशासन कायम करना, ये इनका काम नहीं है। दूसरा कह रहा है विद्यालय द्वारा रखे गए अभिलेखों का निरीक्षण करना, ये भी इनका काम नहीं है। फिर डी वाला कह रहा है विद्यालय प्रशासन में कमियां निकालना, ये भी इनका काम नहीं है। तो है क्या काम? है काम ये शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सुधार करना। मतलब कह रहा है कि जो टीचिंग लेवल जो चल रही है, टीचिंग जो चल रही है स्कूलों में, वो किस तरीके से बच्चों को हम जोड़ पा रहे हैं, किस तरीके से नहीं जोड़ पा रहे हैं, ये एजुकेशनल ये आपका एजुकेशनल सुपरविजन का मेन वर्क होता है कि हम बच्चों को किस तरीके से कक्षा में जोड़ें, किस तरीके से वो बच्चे डेली पे डेली क्लासों को ज्वाइन करें। वो हम क्लासरूम, आपने देखा होगा इस समय प्राइमरी स्कूल्स में अनेक तरीके से पढ़ाने पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। डिजिटलाइजेशन हो गया, डिजिटलीकरण मतलब आपका आधुनिकीकरण में हो गया, स्मार्ट पैनल का यूज करने लगे, बोर्ड का यूज करने लगे। तो वहां पर क्या है, पहले बच्चों को केवल एक्टिविटी करके दिखाते थे। पहले टीचर क्या था, पहले टीचर खुद एक्टिविटी करके दिखाता था। अब क्या करता है, एक से, पहले से प्रोजेक्ट घर में जो है पीपीटी बना के लाया, म्यूजिक डाल दिया और पेन ड्राइव लगाया, चला दिया और अपना हट के उसको बता रहे। लेकिन नहीं, अब वर्तमान समय इसके साथ साथ उन्होंने फिजिकली भी कराना शुरू कर दिया है। जैसे आप कभी देखा होगा गांव में अगर आप गए होंगे, गांव की पाठशाला में पूरे टाइम सब पढ़ाई होगी, लेकिन छुट्टी होने से आधे घंटे पहले सभी क्लास के बच्चे पूरे ग्राउंड में बैठेंगे और बैठ के टेबल पूरा याद कराएंगे। एक बच्चा बोलेगा और सब जो है पढ़ेंगे, याद करेंगे। तो वो वो पद्धति अगर रहती है तो उसमें सब बच्चे पूरा का पूरा उनका विकास होता है, चहुमुखी विकास होता है। उन्हीं में क्या होता है, अब आप भी सरकारी स्कूलों में जाकर देखेंगे कि वहां पर क्या होता है, जब प्रार्थना होती, प्रार्थना के दौरान जो है उसमें उनसे क्या है कि उनसे क्विज क्विज टाइप के कुछ दो चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जो बच्चा जो है सही उत्तर देता है उसको पुरस्कार देते हैं। जब पुरस्कार देते हैं तो बच्चे के अंदर ये होता है कि अरे उसने वो सही उत्तर बताया, अगर मैं भी बताऊं तो मैं भी सब लोगों के सामने सम्मानित किया जाऊंगा। ये बचपन से ही उनके अंदर डालने का प्रयास किया जाता है। लेकिन अब तो टेक्नोलॉजी का माध्यम है, टेक्नोलॉजी चल रही है, ठीक है, तो हमें पुरानी चीजों को भूलना नहीं चाहिए, ठीक है ना। पुरानी चीजें भी उतनी ही उपलब्धता देती हैं जितनी की नई दे रही हैं। नई तो हम लोगों को संकुचित कर रही है, नई चीजें जो है हम लोगों को कमजोर कर रही हैं। अब चैट जीपी, चैट जो है एआई, एआई आ गया ना, चैट जी जीटीपी एआई आ गया, उसमें क्या है, आप कोई भी चीज डालो तुरंत फटाक से आंसर देता है। अब तो कोई किताब पढ़ना ही नहीं चाहता है, बस क्या करते हैं, गूगल खोलते हैं, गूगल में डालते हैं कि हाँ कोठारी आयोग की स्थापना कब हुई थी, डाल दो गूगल में मिल जाएगा। कोठारी आयोग का कार्य क्या है, डाल दो गूगल में मिल जाएगा। कोई किताब पढ़ना नहीं चाहता, बल्कि आपको ये पता होना चाहिए कि ये सब मशीन है, इसके अंदर जितना हम डालेंगे उतना ही तो वो देगा। कुछ ज्यादा कठिन चीजें डाल दो आप, अच्छा ठीक है, आप डाल देना गूगल में कि आश्रित टी टेस्ट और स्वतंत्र टी टेस्ट में अंतर क्या होता है, आप जरा चैट जीटीपी में भी देख देख लेना, गूगल में भी देख लेना, अगर मिल जाए तो कल मुझे कमेंट करके आप बताइएगा, नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि उसमें उतनी ही चीजें डाली जाती हैं जितनी उनको डालने की आवश्यकता होती है, उससे अधिक आपको नहीं डालेंगे। लेकिन किताबें क्या होती? किताबें ज्ञान का भंडार होती है। इसको आप एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए अगर आप किताब पढ़ोगे उससे दस नए क्वेश्चन आपके तैयार होंगे, है ना। जितने हम लोग के एजुकेशन में जो नितिन त्यागी सर हैं, जो बहुत बहुत अच्छे हैं, बहुत टैलेंटेड है, हर और एजुकेशन की हर प्रतियोगिता में उन्होंने टॉप कर रखा है, उन्होंने भी यही बताया है कि किताबों से लगाव लगाओ, किताबों से प्रेम करो, ठीक है, अपने नोट्स बनाओ, क्योंकि किताबों के द्वारा जो नोट्स बनते हैं वो ज्यादा अच्छे होते हैं। या और ये गूगल और ये चैट जीटीपी इन सबसे क्या है, जितना डाला उतना मिला, काम खत्म। ठीक, तो चलिए ये उत्तर हो गया आपका। तो हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में देखिए आपसे क्या कह रहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह भी आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। ये बहुत इजी क्वेश्चन है, आप लोग बहुत आराम से कर ले जाएंगे। कह रहा है कि नेतृत्व जिसमें दूसरों के विचारों एवं राय को ध्यान में रखा जाता है, ठीक है, विचारों को और ध्यान में रखा जाता है। जब कभी हम बीच मतलब कहीं किसी एक समूह में बैठे हों तो समूह में बैठने के साथ साथ हमें ये ध्यान देना होता है कि हमारे साथ जितने लोग जुड़े हुए हैं मुझे सभी की बातें सुननी। मान लो कक्षा है, क्लासरूम है, क्लासरूम में हम पढ़ा रहे हैं और पढ़ाते पढ़ाते हमारे सामने दस बीस बच्चे बैठे हैं। अब मुझे तो पूरे सबकी सभी बच्चों पर ध्यान देना है, सभी बच्चों की बात सुननी है, किसी एक बच्चे को तो सुनना नहीं है, सुनना सभी का है। तो पहला क्या कह रहा है, कह रहा है हस्तक्षेप रहित, दूसरा जनता उन्मुख, तीसरा प्रजातांत्रिक, चौथा एकतंत्री। तो याद रखिए डेमोक्रेटिक, जो भी आपका नेतृत्व जो होता है जिसमें दूसरे के विचारों को ध्यान में रखा जाता है वो डेमोक्रेटिक होता है। क्लासरूम का एनवायरनमेंट भी कैसा होता है, क्लासरूम का एनवायरनमेंट भी आपका डेमोक्रेटिक ही होगा आपका। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हो गया ये आपका। ठीक, अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर ना, आपके स्क्रीन पर बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, इसको आप देखें। ठीक है, ठीक है, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर। क्या कह रहा है, एक से बढ़ के एक क्वेश्चन है जो एग्जाम में छपते ही छपते हैं, इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता कि इससे क्वेश्चन आएंगे ही नहीं। क्या है, कह रहा है कि हेनरी, ये कह रहा है कि आ, संगठन के प्रसिद्ध सिद्धांत निम्न में से किसने दिए हैं, ठीक है, किसने दिए हैं आपके, तो आप बताइए डब्ल्यू एफ टेलर, टेलर ने वैज्ञानिक प्रबंधन सिद्धांत दिया है। दूसरा हेनरी फेयोल है। तीसरा मैक्स वेबर ने नौकरशाही सिद्धांत दिया है। एल्टन मेयो है, ठीक है, एल्टन मेयो है एमबीओ के लिए, ठीक है, किसके लिए, एमबीओ के लिए। लेकिन यहाँ पे जो हेनरी फेयोल ने है, इन्होंने पांच, क्या है, पांच कार्य बताए हैं। क्या बताए, पांच कार्य बताए हैं और चौदह इनके सिद्धांत हैं, चौदह इनके सिद्धांत हैं, पांच कार्य हैं और चौदह इनके सिद्धांत हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके, चौदह सिद्धांत और पांच कार्य, ठीक है। तो ये एग्जाम में बहुत ज्यादा आने वाले क्वेश्चन है जो कि पूछा था कि संगठन के प्रसिद्ध सिद्धांत निम्न में से कौन है, तो ये आपके हेनरी फेयोल ने चौदह सिद्धांत इसमें दे रखे हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो गया, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के बाद सेवनटीन पे चलते हैं। सेवनटीन देखिए और अच्छा है, आप लोग अब बड़े आराम से आंसर दे दे सकते हैं इसका। जिन लोगों ने ये आपका एनईपी ट्वेंटी ट्वेंटी पढ़ रखा है, जिन लोगों ने उन्नीस सौ छियासी पढ़ रखा है, जिन लोगों ने उन्नीस सौ अड़सठ पढ़ रखा है, अगर पूछा जाए कि भारत में कितनी शिक्षा नीतियां आई हैं तो आप लोग बताइएगा भारत में कुल मिलाकर तीन शिक्षा नीतियां आई हैं। पहला उन्नीस सौ अड़सठ में आया है, दूसरा आपका उन्नीस सौ छियासी में आया है और तीसरा आपका ट्वेंटी ट्वेंटी में आया है, ठीक है ना। ये तीनों आई हैं आपकी, इसको आप बताइएगा। आज इसमें कह रहा है कि ten plus two, ten plus two plus three शैक्षिक संरचना का सुझाव किसने दिया। अब ये बात भी तो है। अब सुझाव की बात करते हैं तो सुझाव किसने दिया है आपका? सुझाव पहला आपसे कह रहा है कि हायर एजुकेशन कमीशन, इसको विश्वविद्यालय शिक्षा या उच्च शिक्षा आयोग जो कह रहे हैं, इसकी स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में होती है, ठीक है। दूसरा आपसे कह रहा है कि माध्यमिक शिक्षा आयोग, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन तिरपन में होती है, ठीक है, बावन तिरपन में होती है। तीसरा आपसे कोठारी आयोग है, जिसको हम लोग शिक्षा आयोग कहते हैं, या याद रखिएगा अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा, इसी को शिक्षा की गीता भी कहा जाता है। क्या कहा है? इसी को शिक्षा की गीता भी कहा जाता है आपका, ठीक। और चौथा है महिला शिक्षा आयोग, जिसमें दुर्गाबाई देशमुख देशमुख है, उनका उन्नीस सौ अट्ठावन में जो इन्होंने दिया था, ठीक है, महिलाओं की शिक्षा के लिए कार्य किया इन्होंने। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? ये कोठारी आयोग ने ही ten plus two plus three की संकल्पना या सुझाव दिया था आपका, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका सत्रह नंबर। अब देखिए, ठीक है, इस क्वेश्चन को देखिए, ठीक है, इसमें कह रहा है कि प्रबंधन का, ठीक है, इसमें कह रहा है कि प्रबंधन का आधुनिक उपागम ध्यान केंद्रित करता है, जो आपका कह रहा है कि the modern approach of management focuses on, ठीक है, तो इसका कौन सा आंसर होगा जिसमें जो है मैनेजमेंट का वर्तमान समय में जो प्रबंधन है वो किस पर सबसे ज्यादा फोकस कर रहा है। पहला ऑप्शन आप देखिए, पहला ऑप्शन कह रहा है कि संगठनात्मक अनुपालन कह रहा है, दूसरा संगठनात्मक चिंता पर कह रहा है, तीसरा संगठनात्मक समृद्धि पर कह रहा है, और चौथा आपसे कह रहा है कि प्रबंधकों के पर्यवेक्षण पर कह रहा है। तो अब आप सोचिए कि जब कभी भी आ, जो ध्यान केंद्रित करेगा वो ग्रोथ पर ही तो जाएगा भाई, अनुपालन है हो रहा है, ग्रोथ में ये सब के सब <coughs> मिक्स हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे, सब के सब इसमें समाहित हो जाएंगे। इसलिए ऑप्शन नंबर आपका कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है आपका, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर सी आपका एकदम करेक्ट है आपका, क्लियर। ठीक है, ये क्वेश्चन देखिए, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हम लोग बात कर रहे हैं पैरामेट्रिक की, नॉन पैरामेट्रिक की, ठीक, हम लोग बात कर रहे हैं पैरामेट्रिक और नॉन पैरामेट्रिक। तो पैरामेट्रिक नॉन पैरामेट्रिक होती क्या है भाई, आपकी मापन के चार स्तर होते हैं। कौन कौन से होते हैं चार स्तर? सबसे पहले नामित, क्रमित, अनुपात और अंतराल, ठीक है, ये याद रखिएगा भाई। ऊपर के जो हैं और नीचे के दो हैं, ये पेयर बनते हैं, तो ये आपका पैरामेट्रिक हो गए, पैरामेट्रिक हो गए, ये आपके नॉन पैरामेट्रिक, ठीक, ये पैरामेट्रिक हो गया और ये नॉन पैरामेट्रिक। तो नॉन पैरामेट्रिक में जो नामित और क्रमिक में हो वो नॉन पैरामेट्रिक कहलाते हैं, और जो आपका अनुपात और अंतराल में हो वो आपके पैरामेट्रिक कहलाते हैं। नॉमिनल एंड ऑर्डिनल, फिर आपका रेशियो और इंटरवल, ठीक है, तो ये है आपका। अब क्वेश्चन को देखिए, कह रहा है कि अब इसके साथ साथ और भी चीजें लगती हैं। तो सबसे पहले आपके सामने क्या कह रहा है, काई स्क्वायर। तो काई स्क्वायर एक आपका नॉन पैरामेट्रिक होता है, फिर आपका टी टेस्ट होता है, एफ टेस्ट होता है और एनकोवा होता है। जब प्रॉब्लम एनोवा से ना सॉल्व हो तब हम एनकोवा का यूज करते हैं। लेकिन वहीं पर अगर कहा जाए जिस प्रकार हम टी टेस्ट का यूज करते हैं तो टी टेस्ट की जगह हम नॉन पैरामेट्रिक में किसका यूज करेंगे, तो हम यू का टेस्ट, यू टेस्ट का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे, यू टेस्ट का। अगर आपसे कोई पूछ लेता है कि जिस प्रकार हम पैरामेट्रिक में टी टेस्ट का प्रयोग करते हैं, वैसे नॉन पैरामेट्रिक में टी की जगह क्या आएगा, तो यू टेस्ट आएगा, ठीक है, मान विटनी यू टेस्ट आता है आपको पूरा नाम इसका। वैसे ही आपसे पूछा है कि एफ टेस्ट जैसे पैरामेट्रिक में है तो नॉन पैरामेट्रिक में एफ टेस्ट की जगह हम क्या यूज करते कर सकते हैं, तो क्रुस्कल वालिस एच टेस्ट हम यूज कर सकते हैं। Clear, Kruskal Wallis H test हम यूज कर सकते हैं। क्लियर है पॉइंट यहाँ पर। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, ठीक है, आज लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, इस क्वेश्चन का उत्तर देखें। ठीक है, अब देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपको समझ में आने वाला है। कह रहा है परीक्षण की विश्वसनीयता का संबंध। अब परीक्षण की विश्वसनीयता का संबंध यही होता है कि हमारे और आप में कितना विश्वास है। जब दो लोग होते हैं ना, तो लोगों में कितना विश्वास है, इसको जो है चेक करने के लिए होता है। कैसे? कह रहा परीक्षण की विश्वसनीयता का संबंध है किससे है, पहले देखते हैं। आप खुद ब खुद अपनी लाइफ से जब जोड़कर चीजों को देखोगे तो बहुत आसानी से इस प्रश्न का उत्तर दोगे। कह रहा कि परीक्षकों के दृष्टिकोण से, दूसरा कह रहा है कि परीक्षण के उद्देश्यों की प्राप्ति से, तीसरा कह रहा है कि परीक्षण की परीक्षण पदों की स्पष्टता से, चौथा कह रहा प्राप्तांकों की सुसंगतता से, मतलब कंटिन्यू कंटीजेंसी से, कंसिस्टेंसी से। <clears throat> अब ये बताइए आपको कौन इंपॉर्टेंट ज्यादा लग रहा है आपके एग्जाम में या आपकी लाइफ में, कौन ज्यादा इंपॉर्टेंट देगा? कह रहे कि the view of examiners, examiner ज्यादा लाइफ में इंपॉर्टेंस है। दूसरा कि द फुलफिल फुलफिलमेंट, क्या केवल आपकी जरूरतों को जो पूरा कर दे वही आपके लिए ज्यादा बेहतर है क्या? दूसरा विकल्प आपके लिए। तीसरा आपसे क्या कह रहा है, तीसरा आपसे क्या कह रहा है, तीसरा आपसे कह रहा है कि क्लियरिटी ऑफ द आइटम, मतलब क्लियरिटी ऑफ द आइटम कि जो भी चीज है स्पष्टता वो दिखाई दे, या फिर ये कहे कि जो हमेशा कंसिस्टेंसी आपके सामने लगातार आपके लिए हमेशा साथ में खड़ा रहे, सहयोग में खड़ा रहे, चाहे वो चाहे उसके पास हो कुछ भी आपको हेल्प करने के लिए ना हो, लेकिन आपके साथ अगर हमेशा बना रहता है आपके विश्वास के साथ, तो वही आपके लिए सबसे ज्यादा अच्छा होता है। तो यही विश्वास करने की बात होती है, चाहे आप लाइफ में हो, चाहे आप रिसर्च में हो, कहीं पर भी हो, आपके लिए ये सब मायने नहीं रखते हैं कि जो है एग्जामिनर क्या है, या फिर आपका फुलफिलमेंट आपका कर रहा है कि नहीं कर रहा है, या फिर आइटम क्लियरिटीफाई है आइटम की नहीं आइटम है, बल्कि कंसिस्टेंसी जो आपकी बनी रहनी चाहिए, अच्छे वक्त में भी जो आपका साथ दे, बुरे वक्त में भी जो साथ दे। भाई सही होने पर तो सभी साथ देते हैं, लेकिन आप जब गलत हो, गलत होने पर भी आपका जो पक्ष लेकर आपके साथ खड़ा हो कि हाँ चलो गलती करी है, गलती मान लिया है, लेकिन उसको उसके सॉल्व करने का तरी सॉल्व करने उसको कोई ना कोई हल तो होगा, उसको बीच रास्ते में छोड़कर नहीं जाता है। तो ऐसी ही चीजें हम लोगों को जीवन भर साथ में लेकर चलती हैं, ठीक है, चाहे वो मित्र हो, दोस्ती हो आपके, या फ्रेंडशिप घर में हो, घर में संबंध हो, बाहर संबंध हो, कहीं पर भी पति पत्नी का संबंध हो, सब जगह आप देख सकते हैं इन सब चीजों, ठीक है। तो ये है आपका, ठीक है। तो यहाँ आज हम लोगों ने पूरे के पूरे 20 क्वेश्चंस को सॉल्व किया जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट थे। अब ये आपको मैं बता दूं कि कल से अर्थात 23 तारीख से आपकी ऑफलाइन क्लासेस चंद्रा क्लासेस में जो कि आनंद भवन के सामने है, आपकी क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं। आप जितना लेट करेंगे आपका सिलेबस उतना पीछे होगा, इसलिए जल्दी से आइए, अपने बैचेस को ज्वाइन करिए और अपनी पढ़ाई को प्रेशर में नहीं, ठीक है, बहुत एंजॉयमेंट, बहुत फुल्ली एंजॉयमेंट के साथ, मनोरंजन के साथ आपको पढ़ना है। आपको इतना प्रेशर नहीं लेना है कि नहीं छह महीने, छह महीने बस आपको आराम से करना है। अगर आप लगातार जुड़े रहेंगे हमारे साथ तो आपकी तैयारी आप खुद देख सकेंगे, आपकी तैयारी बेहतर होगी, ठीक है ना। चलिए अब मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद।